पंजाबी फिल्मों में अपने अभिने से लाखो दिलों को जीतने वाले दिगज और मशूर अभिनेता दीब सिद्धू अब हमारे बीच नहीं रहे। हाल ही में उनका सड़क हादसे में निधन हो गया। दीब सिद्धू की असमाई हुई मौत से पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री में शोक का माहौल है। कई सितारों ने सूशल मीडिया के जरिये उनके निधन पर शोक व्यक्त किया है। इतना ही नहीं दीब सिद्धू की गल्फ्रेंड अब नेतरी रीना रॉय उनके निधन से काफी सद्मे में है। दरिसल सूनी पत के पास हुए एक सड़क हादसे में दीब सिद्धू की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि हादसे के वक्त दीब के साथ उनकी गल्फ्रेंड और पंजाबी एक्ट्रेस रीना रॉय भी मौजूद थी। हाला कि उनकी हाला तभी स्थेर बताय जा रही है। जिसके बाद पुलिस ने उनसे पूछताच की और पूछताच में कई हैरान कर देने वाले खुला से भी हुए। रीना से बात करने के बाद पूरी जानकारी देते हुए सोनी पत के एस पी राहुल शर्मा ने बताया कि दीब सिध्धू की महिला मित्र रीना रॉय तेरा जन्वरी को ही अमेरिका से भारत आई थी और दोनों गुरु ग्राम में कहीं ठहरे हुए थे। शाम करीब साड़े साथ बजे के आसपास गुरु ग्राम से चलने के बाद बादली टोल से इन्होंने के एमपी का रास्ता पकड़ा था। जिसके बाद करीब रात आठ बजे जब यहें लोग के एमपी पर खर खोदा के पास पहुँचे तब यहें पूरा हाथसा हो गया। पुलिस के मताबिक शुरुवाती तफ्तीश में यहें मामला हाथसे का ही लग रहा है। रीना ने जो पुलिस को बताया है उनके मताबिक हाथसे के समय बाइस टायर ट्रक रोड साइड खड़ा नहीं था बलकि के एमपी पर चल रहा था। और पीछे से तेज रफतार से आ स्कॉर्पियो गाड़ी हाथसे के बाद करीब 25 से 30 मीटर तक घसीरती चली गई जिसमें उसके आगे का हिस्सा पूरी तरह से छटी ग्रस्त हो गया। जिसके बाद खुद रीना ने ही हाथसे के बाद अपने कुछ जानकारों को फोन किया जिन्होंने यहां आसपास मौजू पुलिस को असपास से ही इस हाथसे की जानकारी मिली थी। विलहाल ट्रॉला का ड्राइवर फरार है। वहीं हालप में सुधार आने के बाद रीना पूरी तरह से टूट गई है। हेक्टरस ने अपने इंस्ट्रग्राम अकाउंट पर दीप संग अपनी कुछ खोपसूरत तस्वीरे पोस्ट की हैं जिनमें दोनों एक दूसरे के प्यार में डूबे हुए नजर आ रहे हैं। बता दें कि रीना अमेरिका से इंडिया दीप संग वैलन्टाइन डे मनाने आए थी। लेकिन उनके लिए ये दिन काफी दर्दनाग साबित हुआ। इस हाथसे के बाद पुलिसिस पूरे मामने को गंभीरता से ले रही है और तमाम उनकडियों को जोडने में लगी है ताकि किसी भी तरह की जाज़ेश के क्यासों को पूरी तरह से खत्म किया जा सके।